अब तक हमने इस पत्तेऊश में किसान, डॉक्टर, नर्स, वकील, पंसारी, कुमार, खलवाला, फुलवाली आदि के कारे के बारे में जानकारी हसिल की अब एक महत्त पुर्णा व्यक्ति के बारे में जयानकारी हासिल करेंगे उसके कारे के बारे में चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले में आपको एक शायरी सुनाती हूँ जिससे कि आप पहचान जाओगी कि अब हमें किस व्यक्ति के कारे का परिचे करना है कभी ठंड में ठि मुल्क की कैसे इफाजत होती है मुल्क की कभी सरहत पर चलके देख लेना कभी सरहत पर चलके देख लेना जी हां बच्चों आब आप जान गए होंगे कि अब हमें सैनिक के कारे के बारे में जानकर हासिल करनी अब मैं आपको एक विडियो के जरिये सैनिक का कारे क्या होता है देश के प्रती उनका महत्व पूर्ण कारे क्या है ये बताने जारे हैं तो चलो सैनिक एक राष्टे का गवरों होते हैं वे अनुसाशित साहसी और निस्वारत ही उनका जीवन चुनोतियों से भरा है और वे प्रत्तिक चुनोति का सामना अपने चेहरे पर मुस्कान के साथ करते हैं सेना या पोज किसी देश या उसके नागरिकों या फिर किसी शाशन वेवस्ता वर उससे संबंदित लोगों के हीतों और धेवों को बढ़ाने और उनकी रक्षा के लिए घातक बलप्रयोकिक शमता रखने वाला सैसर संगड़न होता है सेना का काम देश वर देश की नागरिक की रक्षा उनके शत्रों पर प्रहार करना और शत्रों के प्रहारों को खदेड देना होता है सैनिकों का जीवन आसान नहीं है हाला कि उन्हें चलते रहना सिकाया जाता है और कभी भी हार नहीं वाननी चाहिए उन्हें बहुत कटनाईयों और चुनितियों का सामना करना पड़ता है जिने साहस के साथ लड़ने की आवश्यक्ता होती है देश का सम्मान और राष्ट्य द्वश का आदर्शे सेनिक के लिए सर्वच्य महत्व है वह इसकी रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है हम भाग्यशाली है कि एसी आदर्शे सेनिकों से भरी सेना है वे वास्तों में सेनिकों के साथ साथ आम जनता के लिए भी प्रणादायक रहे है हमें अपने सेनिकों पर गर्व है और शांती पूर्ण वातावरन सुनिचित करने के लिए उनके प्रतियाबारी है हम उनका पुरे दिल से सम्मान करते हैं और उनके वीरुकृत्यों के लिए उने सलाम करते हैं। वे सच्चे नायक हैं। मिता दिया है वजुद उनका जो भी इनसे भीड़ा है। देश की रक्षा का संगल पली जो जवानसरहत पर खड़ा है।